कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए shillai निर्वाचन क्षेत्र के कांग्रेस विधायक हर्षवर्धन चौहान ने सिविल अस्पताल shillai का निरीक्षण किया और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने आशा वर्कर और अन्य फील्ड स्टाफ का हौसला बढ़ाने के लिए उन्हें ऑक्सीमीटर और डिजिटल थर्मामीटर सहित आवश्यक उपकरण भी वितरित किए। विधायक द्वारा बीएमओ shillai और अस्पताल में तैनात चिकित्सकों से कोरोना महामारी से निपटने को लेकर अस्पताल प्रबंधन की तैयारियों को लेकर विस्तार से चर्चा की गई। विधायक द्वारा आशा वर्कर और अन्य फील्ड स्टाफ को होम आइसोलेशन में रखे गए कोरोना संक्रमित मरीजों के बेहतर उपचार और मॉनिटरिंग के लिए 100 ऑक्सीमीटर और 100 डिजिटल थर्मामीटर सहित आवश्यक उपकरण प्रदान करके उनका हौसला बढ़ाया गया। विधायक हर्षवर्धन चौहान ने बताया कि उन्होंने shillai विधानसभा क्षेत्र में करीब 15 टीमों का गठन किया है, जो गांव-गांव जाकर लोगों का बुखार और ऑक्सीजन लेवल चेक करेंगे और कोरोना के लक्षण वाले लोगों की जानकारी आशा वर्कर और स्वास्थ्य विभाग के साथ साझा करेंगे। paonta sahib में अब शहर की जनता को बिजली की कटौती जैसी समस्या नहीं झेलनी पड़ेगी। विद्युत विभाग द्वारा 33 केवी स्टेशन आज जनता को समर्पित कर दिया गया है। हालांकि स्टेशन का लोकार्पण ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी द्वारा होना था, लेकिन कोविड 19 के प्रोटोकॉल के चलते ऊर्जा मंत्री स्वयं उपस्थित नहीं हो सके, किंतु उनके स्थान पर एसई मनदीप सिंह ने 33 केवी स्टेशन जनता को समर्पित कर दिया। बद्रीपुर में लगभग एक करोड़ सत्तर लाख की लागत से बना है, जिस पर बाता मंडी व पातलियों के इलाके को फीड किया जाएगा। इससे पहले एक ही स्टेशन पर पांवटा के उपभोक्ताओं का लोड था, जिसके चलते कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। इस स्टेशन का निर्माण एक वर्ष के तय समय में पूरा कर दिया है।
हर्ष का समय है कि हमने ओल्ड बद्रीपुर जो हमारा एक पुराना सबस्टेशन था उसको रिवैम्प करके हमने दो गुना 6.3 एमवीए का तैंतीस बटा ग्यारह के वी का एक नया सबस्टेशन आज चालू कर दिया है। इसमें लगभग एक करोड़ सत्तर लाख की लागत आई है और इससे लगभग पूरे पांवटा शहर को और इसके आसपास के इलाकों को सहूलियत रहेगी, क्योंकि हमारा पुराना सबस्टेशन लगभग पूरी तरह लोड हो गया था, तो ओवरलोडिंग की प्रॉब्लम हमेशा से जैसे पांवटा के शहर में आती ही थी, तो अब उससे इसमें जो है सहूलियत होएगी, राहत मिलेगी।
ये जैसे शहर में रोजाना ब्रेक होता था, दिन में पाँच पाँच बार, छः छः बार, इसके क्या कारण है?
उसका मेन कारण तो एक तो ओवरलोड तो था ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोड हो गया है। हमारा पूरे जो दोनों ट्रांसफार्मर थे वो पहले ही हमारे फुल कैपेसिटी पे आ चुके थे और कई बार जो गर्मियों के मौसम में अपनी कैपेसिटी से थोड़ा ऊपर भी चले जाते थे।
जिसकी वजह से कि ट्रिपिंग जनरेट होती है। तो इस नए सबस्टेशन की वजह से इसका पुराने सबस्टेशन का कुछ भार जो है इस सबस्टेशन पे शिफ्ट होने से हमारे पास ये ओवरलोडिंग की समस्या इससे हल हो जाती है।
तो मतलब अब जनता ये उम्मीद लगा सकती है आपसे कि जो बार बार बत्ती आई बत्ती गुल वाली समस्या जो है उससे निदान मिले।
जी बिल्कुल, इससे डेफिनेटली हमें काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ेगा इसमें, क्योंकि अब बिना बात से जो ओवरलोड हो रहे थे हमारे फीडर, जो मेन सबस्टेशन की ट्रिपिंग जो पीछे चली जाती थी वो काफ़ी हद तक इससे कंट्रोल हो जाएगी।
हिमाचल में धीमे टीकाकरण और टेस्टिंग न होने से कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है। धारा 144 के बीच कांग्रेस अध्यक्ष कुलदीप राठौर, शिमला शहरी अध्यक्ष जितेंद्र चौधरी, ग्रामीण अध्यक्ष यशवंत छाजटा सुबह 11 बजे रिज मैदान पर महात्मा गांधी की प्रतिमा के समक्ष धरने पर बैठ गए और सरकार से प्रदेश में कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए टीकाकरण बढ़ाने के साथ ही लोगों के कोरोना टेस्ट की प्रक्रिया को बड़े स्तर पर शुरू करने की मांग की। साथ ही कांग्रेस ने सरकार पर कोरोना से निपटने में नाकाम होने का आरोप लगाए। कांग्रेस अध्यक्ष कुलदीप राठौर ने कहा कि कांग्रेस को मजबूर होकर आज धरने पर बैठना पड़ रहा है। प्रदेश में हालात बेकाबू हो रहे हैं। अब कोरोना गांव तक पहुंच गया है और सरकार इससे निपटने में बिल्कुल नाकाम साबित हो रही है। जिला प्रशासन ने अब nahan शहर में दो अन्य स्थानों पर भी सब्जी व फलों की दुकानें लगाने का निर्णय लिया है। दरअसल चौगान में शहर की सभी सब्जी की दुकानें लगाने के बाद भारी भीड़ उमड़ रही थी, जिससे कोरोना संक्रमण का खतरा बढ़ गया, जिसको देखते हुए अब जिला प्रशासन ने सब्जी व फलों की दुकानें लगाने के निर्णय में फेरबदल किया है। स्थानीय लोगों ने कहा कि जिला प्रशासन द्वारा चौगान के अलावा शहर में सब्जी व फलों की दुकानें कच्चा टैंक व यशवंत विहार क्षेत्र में लगाने का निर्णय लिया है, ये सराहनीय है। डीसी sirmour डॉक्टर आर के परूथी ने कहा कि जिला प्रशासन ने कच्चा टैंक व यशवंत विहार क्षेत्र में सब्जी व फलों की दुकानें लगाने का निर्णय लिया है। चौगान में लोग भारी संख्या में पहुंच रहे थे, जिसके चलते जारी गाइडलाइन का पालन नहीं हो रहा था, जिसको देखते हुए अब कच्चा टैंक स्कूल मैदान व यशवंत विहार क्षेत्र में सब्जी व फलों की दुकानें सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लगाई जा रही है।
पिया तोरा कैसा अभिमान, पिया तोरा
बीती यादों से नाता सहेजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब तो उनसे संभलना सीखा,
पिया तोरा कैसा अभिमान,
उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा।
पिया तोरा
घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।